हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? तो आज हम लोग क्वेश्चंस करेंगे on the basis of complementary angles and supplementary angles. तो जो students अभी complementary angles और supplementary angles के बारे में नहीं जानते हैं वो इससे पहले वाला लेक्चर देख लें, लास्ट के 15 मिनट्स, लास्ट के 15 मिनट्स वीडियो वो देख लें, आपको complementary और supplementary angles के बारे में डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है। और जिस students को मालूम है इसके बारे में तो वो डायरेक्टली यहाँ पर क्वेश्चंस देख सकते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चंस हम लोग आज करेंगे, क्वेश्चन का डिस्कशन होगा आज complementary और supplementary angles पर। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है, first find the measure of an angle, find the measure, measure of an angle, find the measure of an angle which is complement of itself, which is, which is complement of, which is complement of itself, of itself. ठीक, क्वेश्चन ध्यान से देख लीजिए। Find the measure of an angle which is complement of itself. ठीक है, वो एंगल बताइए जो खुद का कॉम्प्लीमेंट हो। ठीक है, वो एंगल बताइए जो खुद का कॉम्प्लीमेंट हो। ठीक है, मान लीजिए, सपोज कर लीजिए कि वो एंगल x है, वो एंगल x है जिसका कॉम्प्लीमेंट वो खुद है। ठीक है, मान लीजिए वो एंगल x है जिसका कॉम्प्लीमेंट वो खुद है। ठीक, तो अगर x का कॉम्प्लीमेंट आपका x है, ठीक, x का कॉम्प्लीमेंट अगर x है तो क्या लिखेंगे आप लोग? ठीक है, अगर x का कॉम्प्लीमेंट x है तो आप क्या कहेंगे कि x प्लस x यानी x degree plus x degree is equals to 90 degree, यही तो होगा। Complementary angle जो होते हैं उनका सम कितना होता है? 90 डिग्री। हमने माना कि एक एंगल x है और उसका complementary angles वो खुद है, तो उन दोनों को ऐड करेंगे तो 90 डिग्री आना चाहिए। तो यहाँ पर 2x की वैल्यू कितनी आ गई? 90। ठीक, तो यहाँ से x की वैल्यू क्या आई? X की वैल्यू आ गई 45 डिग्री आंसर। तो 45 डिग्री वो एंगल है जिसका कॉम्प्लीमेंट खुद 45 डिग्री है। ठीक है, यहाँ तक किसी students को कोई प्रॉब्लम? चलिए second question, second question, two supplementary angles, two supplementary angles Two supplementary angles, angles differ by 34, differ by 34। दो supplementary angles हैं और उन दोनों supplementary angles के बीच का डिफरेंस है 34 डिग्री, ठीक। Find angles, find angles, find angles, ठीक। यानी दो supplementary angles हैं और उन दोनों supplementary angles के बीच का जो डिफरेंस है वो 34 है। यानी अगर हम मान लें कि एक supplementary एंगल, एक supplementary एंगल अगर आपका x है, ठीक, लेट कर ले रहे हैं, अगर आपका एक supplementary एंगल क्या है, x है, तो दूसरा supplementary एंगल क्या होगा, दूसरा supplementary एंगल क्या होगा। ऐसा supplementary एंगल्स होना चाहिए ताकि उस इसके और इसके supplementary एंगल के बीच में डिफरेंस 34 हो जाए। यानी अगर एक एंगल x है तो दूसरा एंगल x प्लस 34 होगा, x प्लस 34 होगा, तभी तो x प्लस 34 और x के बीच का डिफरेंस कितना आएगा, 34। यानी x से x प्लस 34 कितना ज़्यादा है, 34 ज़्यादा है, तभी तो x और x प्लस 34 के बीच का डिफरेंस कितना आया, कितना आया, 34, ठीक है। यानी x एंगल है जिसका supplementary angles है x प्लस 34, ठीक है। यानी हमें दो supplementary एंगल मिल गए हैं, ठीक है। अब हमसे एंगल पूछा है, दो supplementary एंगल का सम कितना होता है, कितना होता है 180 डिग्री, कितना होता है 180 डिग्री, ठीक, 180 डिग्री, ठीक। तो यहाँ से आपको क्या निकल के आया, two x is equals to one eighty minus thirty four, one eighty minus thirty four, one eighty minus thirty four. तो ये कितना आ गया आपका, two x is equals to दस में से चार गया आपका कितना बचा, छः, सत्रह में से तीन गया आपका चौदह, वन फोर्टी सिक्स। तो x की वैल्यू आपकी कितनी आ गई, वन फोर्टी सिक्स अपॉन टू, यानी सेवेंटी थ्री, सेवेंटी थ्री वो एंगल है, ठीक है। और दूसरा 73 डिग्री एंड दूसरा, दूसरा इससे 34 ज़्यादा था, पहला कितना हो गया 73 और दूसरा इससे 34 ज़्यादा है, यानी 73 प्लस 34 प्लस 34 कितना हो गया, चार तीन सात, सात तीन दस, ठीक। यानी दो supplementary angles हो गए आपके 73 डिग्री एंड 107 डिग्री। अब आप देख रहे होंगे कहा गया था कि टू supplementary angles जिनके बीच का डिफरेंस 34 होना चाहिए। अब ये दो supplementary एंगल आपको दिख रहे हैं और इनके बीच का डिफरेंस आपको कितना दिख रहा है, 34। 187 में से 73 सब्ट्रैक्ट कीजिए, आंसर कितना आएगा 34। तो ये आपका रिक्वायर्ड आंसर है, यहाँ तक दिख रहा है, ये आपका आंसर। नोट करिए, नोट करिए।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड के बारे में बात करेंगे। Third, an angle is equal to, an angle is equal to, जो स्टूडेंट अभी पिछला लेक्चर नहीं देखे हैं वो लास्ट के 15 मिनट्स फर्स्ट लेक्चर का देख लें, वहाँ पर हमने बहुत अच्छे तरीके से complementary angles और supplementary angles को डिस्कस किया है कि x का complementary angle क्या होता है, y का complementary angle क्या होता है, या फिर x का supplementary angle क्या होता है, y का supplementary angle क्या होता है, ये सब चीज़ें हमने डिस्कस की है। An angle is equal to 5 times equal to 5 times 5 times its complement, its complement, ठीक, complement. Determine its measure, determine its measure, ठीक। कहा गया एक एंगल है वो इक्वल है 5 टाइम्स इट्स कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। जो एंगल है वो किसके इक्वल है, वो इक्वल है 5 टाइम्स उस एंगल के कॉम्प्लीमेंट के, यानी उस एंगल के कॉम्प्लीमेंट को 5 टाइम्स करेंगे तब हमें वो एंगल मिलेगा, ठीक है। An angle is equal to 5 times its complement, यानी वो जो एंगल है वो अपने कॉम्प्लीमेंट के 5 गुने के बराबर है, ठीक है, अपने कॉम्प्लीमेंट के 5 गुने के बराबर है, यानी जब उसके कॉम्प्लीमेंट का 5 टाइम्स करेंगे तब हमको वो एंगल मिलेगा, ठीक है। तो लेट कर लीजिए, let the angle be, angle be x degree, ठीक। हमने आपको बताया था कि अगर एंगल एक्स डिग्री है तो उसका complementary angle होगा 90 माइनस एक्स, ठीक है, 90 minus x. Then complement of x be 90 minus x, ठीक, 90 माइनस एक्स। तो x का कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, 90 माइनस एक्स होता है। ये हमने आपको बताया था कल के लेक्चर में, आप लास्ट में 15 मिनट्स देख लीजिए जरा।
ठीक है, x का कॉम्प्लीमेंट होता है 90 माइनस, क्यों होता है? क्योंकि x और 90 माइनस एक्स को ऐड करेंगे तो ऐड करने पर जो आंसर आएगा वो आपका 90 डिग्री आएगा। और जब दो एंगल्स को ऐड करने पर आंसर 90 डिग्री आता है तो वो दोनों एंगल्स क्या कहलाते हैं, एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट। ठीक है, तो हमने माना एंगल x है और उसका complementary angle हो जाएगा 90 माइनस एक्स। अब कहा गया है कि वो एंगल जो है, यानी जो आपका x है वो इक्वल है 5 टाइम्स, यानी 5 गुना अपने complementary angle से। तो x का complementary angle 90 माइनस एक्स है तो x 90 माइनस एक्स के 5 गुने के बराबर है। ठीक, 5 गुने के बराबर है। अब आप इसको सॉल्व कीजिए तो x is equals to आपका आया, ये कितना हो गया 450, ठीक 450 और माइनस फाइव एक्स, ठीक यही आया माइनस फाइव एक्स। अब माइनस फाइव एक्स को इधर ले आइए तो क्या हो जाएगा आपका five x is equals to four hundred fifty, four hundred fifty. तो आपकी x की वैल्यू यहाँ से निकल के आएगी फोर फिफ्टी अपॉन फाइव, ठीक। तो ये आपका हो गया 90 डिग्री। क्या हो गया 90 डिग्री। यानी पूछा गया था डिटरमाइन इट्स मेजर, तो आंसर क्या है 90 डिग्री। आंसर आपका क्या है 90 डिग्री, ठीक। 90 डिग्री वो एंगल है जो अपने सॉरी 5 और x, 5 और x सिक्स एक्स, तभी तो कहीं गड़बड़ क्यों हो गया, कितना हो गया फाइव एक्स यहाँ था, x यहाँ था, तो सिक्स एक्स, ठीक है, six x, six is equals to four fifty. तो इसको काटेंगे सिक्स से या फिर आप थ्री से काट लीजिए, ठीक है, थ्री से काटेंगे, तीन एक कम तीन, एक और पाँच, तीन पचे पंद्रह, जीरो, तीन दूना छः, कितना आ गया answer seventy five, seventy five degree, ठीक, सॉरी आंसर कितना होगा आपका सेवेंटी फाइव डिग्री। आंसर कितना होगा आपका सेवेंटी फाइव डिग्री, यानी सेवेंटी फाइव डिग्री वो एंगल है जो अपने complementary angle के पाँच गुना है, ठीक है। सेवेंटी फाइव का complementary angle होगा कितना, सेवेंटी फाइव का complementary angle फिफ्टीन और फिफ्टीन के पाँच गुना है सेवेंटी फाइव, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, यानी आपका आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। तो यहाँ पर करेक्ट कर लीजिए, फाइव एक्स इधर आएगा तो कितना हो जाएगा six x is equals to four fifty, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी आपकी कितनी सेवेंटी फाइव डिग्री। यहाँ तक क्लियर है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number fourth, fourth question, find the Measure of an angle, measure of an angle which forms, which forms which forms a pair of supplementary angle, a pair of supplementary angle, supplementary angles, यहाँ लिख दे रहे हैं angles with itself, with itself, ठीक। अब आपको बताना है वो एंगल जो खुद का क्या हो, supplementary angle. आपने पहले क्वेश्चन में किया था वो एंगल बताना था जो खुद का complementary angle होता, ठीक। अभी आपको क्या बताना है, वो एंगल जो खुद का supplementary angle होगा, ठीक है। तो हमने मान लिया कि वो एंगल क्या है, एक्स, एक्स, ठीक। और एक्स का supplementary angle अगर खुद एक्स हो जाएगा तो आप क्या लिखेंगे, एक्स प्लस एक्स कितना हो जाएगा, 180 डिग्री, ठीक। तो आपकी यहाँ से वैल्यू आएगी two x is equals to one eighty degree और एक्स की जो वैल्यू आ जाएगी वो आपकी आ जाएगी 90 डिग्री, ठीक। ये आपका आंसर, यानी 90 डिग्री वो एंगल है जिसका supplementary angle वो खुद है। 90 डिग्री का supplementary angle खुद 90 डिग्री, क्योंकि 90 प्लस 90 180, ठीक है। नोट करिए। आप नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, question number fifth, question number fifth, an angle, an angle is equal to one third, an angle is equal to, is equal to one third of its supplement, is equal to one third of its supplement, supplement, ठीक, supplement. Find its measure, यहीं पे लिख लीजिए, find its measure, ठीक है। An angle is equal to one third of its supplement, ठीक है। जो एंगल है वो अपने सप्लीमेंट का वन थर्ड है, ठीक है, अपने सप्लीमेंट का वन थर्ड है, तो एंगल बताना है, ठीक। तो हमने मान लिया कि एंगल है, let angle is equals to x, ठीक। तो उसका सप्लीमेंट, सप्लीमेंट क्या हो जाएगा उसका, सप्लीमेंट ऑफ एक्स वो कितना हो जाएगा 180 माइनस एक्स, ठीक। ये हमने कल आपको बताया था, याद करने के लिए भी बताया था, ठीक है, कि याद कर लीजिए एक्स का सप्लीमेंट क्या होगा 180 माइनस एक्स, ठीक है। तो हमने एंगल माना एक्स, उसका सप्लीमेंट है 180 माइनस एक्स। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देखिएगा, कहा गया है एंगल जो इक्वल है वो 1/3 ऑफ इट्स सप्लीमेंट के, ठीक है, यानी एक्स जो इक्वल है वो 1/3 ऑफ इसके सप्लीमेंट, यानी 180 माइनस एक्स, ठीक है, 180 माइनस एक्स का 1/3 क्या है एक्स, यही क्वेश्चन में कहा गया है, ठीक है। अब यहाँ पे आप सॉल्व कीजिए, थ्री एक्स हो जाएगा ये, three x is equal to one eighty minus x, ठीक, ठीक। यहाँ से आप एक्स को इधर लाइए तो क्या हो जाएगा four x is equal to one eighty degree, ठीक, 180 डिग्री। तो यहाँ से x की वैल्यू क्या आएगी, x is equal to one eighty upon four, one eighty upon four, तो कितना आ जाएगा यहाँ पर आपका 45, 45 कितना आ जाएगा 45 डिग्री, ये आपका आंसर आ जाएगा, ये आपका आंसर, यानी 45 वो एंगल है जो अपने सप्लीमेंट का 1/3 है, ठीक है, यानी 45 और 45 का सप्लीमेंट क्या होगा 135, यानी जो 45 है वो 135 का 1/3 है। बिल्कुल सही बात है कि 45 is equal to 1/3 of 135। जब आप 135 का 1/3 निकालेंगे तो आंसर कितना आएगा, 135 का 1/3 निकालेंगे तो आंसर आपका 45 आएगा, यानी 45 is that angle which is equals to 1/3 of its supplement, ठीक, clear. Next question, question number 6, question number 6 वो क्या है, two supplementary angles, two supplementary angles, two supplementary angles are in the ratio, are in the ratio 2 ratio 3, ये रेशियो है, ठीक, are in the ratio 2 ratio 3, ठीक। Find the angles, find the Angles, ठीक, दो supplementary angles और उनका रेशियो है two ratio three. Two supplementary angles हैं और उनका रेशियो क्या गिवन है, two ratio three. Find the angles, वो एंगल्स कौन कौन से हैं ये आपको बताना है, ठीक है। हमने मान लिया कि एक एंगल x है तो इसका supplementary angle 180 माइनस एक्स हो जाएगा। यहाँ तक किसी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम, यानी x एक एंगल है तो उसका supplementary angle क्या होगा, 180 माइनस एक्स, यानी ये एक दूसरे के सप्लीमेंट हैं, ठीक है। X का supplementary angle हमने आपको बताया था 180 माइनस एक्स, और 180 माइनस एक्स का supplementary angle x होता है, ठीक है। चलिए, यही कहा गया कि दो supplementary angles x और 180 माइनस एक्स, इनका रेशियो क्या है, टू रेशियो थ्री है, टू रेशियो थ्री है, यानी x और 180 माइनस एक्स का जो रेशियो है वो क्या है, two ratio three. Ratio means fraction, ठीक है, यानी x अपॉन 180 माइनस एक्स, ये रेशियो आपको टू रेशियो थ्री गिवन है। ये रेशियो आपको क्या गिवन है, टू रेशियो थ्री, ठीक। अब आप इसको सॉल्व कीजिए, थ्री इधर जाएगा क्या हो जाएगा, three x, three x, two इधर आएगा क्या हो जाएगा, equals to two into one eighty minus x, one eighty minus x, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व कीजिए, three x is equals to अट्ठारह दूनी छत्तीस, तीन सौ साठ minus two x, minus two x, ठीक है, minus two x, two x इधर आएगा तो कितना आ जाएगा आपका, five x is equals to three sixty degree, ठीक है। तो आपका x की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगा, थ्री सिक्सटी अपॉन फाइव, ठीक, अपॉन फाइव, तो आ गया पाँच सात पैंतीस, एक जीरो, यानी सेवेंटी टू डिग्री, ठीक है, सेवेंटी टू डिग्री ये आई आपकी x की वैल्यू, किसकी आई, x की वैल्यू। लेकिन ये दोनों रेशियो में थे, टू इंस टू थ्री के रेशियो में थे, टू इंस टू थ्री के रेशियो में, ठीक है। आपका देखिए ये आपका x की वैल्यू कितनी आई, सेवेंटी टू डिग्री। अब आप वन एट्टी माइनस, पहला एंगल कितना आ गया, सेवेंटी टू डिग्री। अब वन एट्टी माइनस सेवेंटी टू करिए तो कितना आएगा आपका, वन हंड्रेड एट, ठीक। तो आपका पहला एंगल जो है वो 72 डिग्री और दूसरा एंगल कितना है, 108 डिग्री। अब आप देख सकते हैं कि 72 और 108 डिग्री दोनों किस रेशियो में है, टू रेशियो थ्री में, ठीक है। यानी पहला एंगल 72 डिग्री और दूसरा एंगल 108 डिग्री, ठीक है, 108 डिग्री। अब 72 और 108 का आप रेशियो लेंगे तो टू रेशियो थ्री आएगा, टू रेशियो थ्री आएगा। छत्तीस से इसको काटिए तो छत्तीस दूना बहत्तर, छत्तीस दूना बहत्तर और छत्तीस तिहाई एक सौ आठ, छत्तीस तिहाई एक सौ आठ। आप देख सकते हैं 72 और 108 ये दोनों ऐसी supplementary angles हैं, एक ऐसे supplementary angles हैं जिनका रेशियो क्या है, टू रेशियो थ्री। यही आपको बताना था, ठीक। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक देख लीजिए, दोनों क्वेश्चन में कोई दिक्कत नोट कीजिए।
अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। सिक्स तक हो गया ना, सेवन, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा। मैं आपको हर तरीके का क्वेश्चंस इसके बेसिस पर करा रहे हैं, ठीक है। Complementary और supplementary angles पर के बेसिस पर हम सारे क्वेश्चन आपको कवर करने की कोशिश करेंगे, बेसिक टू एडवांस लेवल जैसे भी क्वेश्चंस बन सकते हैं वो सारे क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा यहाँ पर, ठीक है। ठीक, question number seven, the supplement of an angle, the supplement of an angle, किसी एंगल का सप्लीमेंट जो है is, is one third of itself, is one third of itself, of itself, determine angle and its supplement, determine angle and its supplement. अभी तक बहुत सारे बच्चों ने कर भी लिया होगा इस क्वेश्चन को, एंड इट्स सप्लीमेंट, ठीक, एंड इट्स सप्लीमेंट, ठीक है। कहा गया है the supplement of an angle, किसी एंगल का जो सप्लीमेंट है वो वन थर्ड ऑफ इटसेल्फ है, वो वन थर्ड ऑफ इटसेल्फ है, ठीक है। यानी किसी एंगल का जो supplementary angle है, पहले हम एंगल लिख देते हैं, माना हमने एंगल लिया एक्स, तो इसका supplementary angle क्या हो जाएगा 180 माइनस एक्स, ठीक, 180 माइनस एक्स। अब ध्यान से सुनिएगा, ये एंगल है, ये क्या है आपका एंगल, ठीक, और ये इसका supplementary angle, ठीक, supplementary angle. अब देखिएगा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सप्लीमेंट ऑफ एन एंगल, इसका सप्लीमेंट ये, और ये जो है supplementary angle one third of itself, यानी ये इसका वन थर्ड है, यानी इसका जब आप वन थर्ड करेंगे तो आपको ये मिलेगा, ठीक है। जैसे आपने वन थर्ड किया, वन थर्ड ऑफ एक्स, तो आपको क्या मिलेगा 180 माइनस एक्स, यानी जो supplementary angle है आपका ये, ये जो आपका supplementary angle है वो इटसेल्फ, इटसेल्फ मीन्स एंगल का वन थर्ड है, एंगल का वन थर्ड है, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत? अब इसमें आगे बढ़ेंगे और क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। थ्री को इधर ले जाइए तो क्या हो जाएगा, x is equal to, x is equal to Three into one eighty minus x, ठीक, वन एट्टी माइनस एक्स, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए x इज इक्वल्स टू अट्ठारह तिया चौवन, पाँच सौ चालीस, ठीक, minus three x, minus three x, ठीक है, माइनस थ्री एक्स। अब आप यहाँ पे देखिए थ्री एक्स को इधर लाइए कितना हो जाएगा, four x is equals to पाँच सौ चालीस, ठीक। तो आपको x की वैल्यू यहाँ पर क्या मिल जाएगी, five forty upon four, upon four, upon four. अब इसको आप कैंसिल कीजिए, सत्रह, चार एकम चार, एक, रुक जाइए, चार एकम चार, एक आया, एक चार बारह, चार तिहाएँ बारह, ठीक, दो जीरो चार पंचे बीस, वन थर्टी फाइव डिग्री। यानी वो एंगल क्या है, वन थर्टी फाइव डिग्री। लेकिन हमसे कहा गया एंगल भी बताइए और उसका सप्लीमेंट भी बताइए। तो वन थर्टी फाइव अगर एंगल है तो उसका सप्लीमेंट क्या होगा, वन एट्टी माइनस वन थर्टी फाइव। तो वन एट्टी माइनस वन थर्टी फाइव आप करेंगे तो कितना आएगा आंसर, फोर्टी फाइव। कितना आएगा, फोर्टी फाइव, ठीक। यानी वन थर्टी फाइव वो एंगल है और उसका सप्लीमेंट क्या है, सप्लीमेंट उसका वन एट्टी माइनस थर्टी फाइव यानी कि वन एट्टी माइनस वन थर्टी फाइव यानी कि फोर्टी फाइव डिग्री। अब आपको देखकर भी पता चल रहा होगा कि सप्लीमेंट ऑफ एन एंगल यानी इसका जो सप्लीमेंट है वो इसका वन थर्ड है, यानी वन थर्टी फाइव को जब आप थ्री से डिवाइड करेंगे तो अगेन आपको क्या मिलेगा, फोर्टी फाइव डिग्री। यही तो क्वेश्चन में कहा गया था। क्लियर है, सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं। आप नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Next question means question number eight, eight, ठीक है, देखिएगा अब क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। If the supplement of an angle, if the supplement of an angle, if the supplement of an angle is, is यहाँ पे लिख दे रहे हैं यहाँ पे, ठीक, is if the supplement of an angle is three times its complement. अब ये समझा रहे हैं हम आपको, three times its complement, its complement, ठीक, फाइंड एंगल, फाइंड एंगल, देखिए अब क्वेश्चन में क्या कह रहा है, if the supplement of an angle, यानी किसी एंगल का जो सप्लीमेंट है वो थ्री टाइम्स इट्स कॉम्प्लीमेंट है, ठीक है। यानी अगर किसी एंगल का सप्लीमेंट है 180 माइनस एक्स, तो वो कितना है, थ्री टाइम्स इट्स कॉम्प्लीमेंट, उसके कॉम्प्लीमेंट का कितना है, थ्री टाइम्स। जैसे हम लिख के बता दे रहे हैं आपको, सप्लीमेंट ऑफ एन एंगल, यानी हमने मान लिया एंगल कितना, एक्स, ठीक, एक्स मान लिया, तो इसका जो supplementary angle आएगा वो कितना आएगा, 180 माइनस एक्स, और इसका complementary angle जो आएगा वो कितना आएगा, एक्स का complementary angle 90 माइनस एक्स, ठीक, 90 माइनस एक्स, ठीक है। अब कहा गया है कि सप्लीमेंट ऑफ एन एंगल यानी ये 180 minus x is three times इस कॉम्प्लीमेंट, यानी इसका तीन गुना, इसका तीन गुना, इसका थ्री टाइम्स आप करेंगे तो आपको ये मिलेगा, ठीक है। यानी थ्री टाइम्स ऑफ 90 माइनस एक्स। इसीलिए आपको सब बता दिया गया था पिछले लेक्चर में, आप जाके देखिए कि complementary angle क्या होता है, 90 माइनस एक्स, एक्स का complementary 90 minus x, 90 minus x का complementary x, 180 minus x का complementary एक्स, supplementary, और एक्स का supplementary angle 180 minus x, ठीक है। तो थ्री टाइम्स ऑफ दिस कॉम्प्लीमेंट किए तो आपको क्या मिला, supplementary angle 180 minus x, ठीक। देखिएगा नौ त्रिक सत्ताईस minus three x is equals to one eighty minus x, ठीक। आगे चलिए, वन एट्टी को इधर लाइए, वन एट्टी को इधर लाइए, तो कितना आ जाएगा, नाइन्टी डिग्री, नाइन्टी डिग्री। तो सत्तर में से वन एट्टी गया तो नाइन्टी डिग्री। यहाँ पूरा ही लिख दे रहे हैं आपके लिए, चलिए पूरा ही लिख दे रहे हैं स्टेप, ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर है। सारी चीज़ें क्लियर है ना, किसी भी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है यहाँ पर। चलिए दो सौ सत्तर माइनस एक सौ अस्सी, two seventy minus one eighty, ठीक, is equal to three x उधर जाएगा प्लस में हो जाएगा, यानी थ्री एक्स माइनस एक्स, ठीक, कितना हो जाएगा ये 90 degree is equal to two x, ठीक, इक्वल्स टू टू एक्स। तो एक्स की वैल्यू यहाँ से क्या आई, 90 upon two, that is equal to forty five degree, forty five degree. तो आपसे पूछा गया था एंगल की वैल्यू, तो एंगल की वैल्यू 45 है, ठीक है। एंगल की वैल्यू आपकी क्या है, 45। तो 45 का जो आपका supplementary angle होता है कितना होता है, 45 का supplementary angle 180 माइनस 45 का जो supplementary angle है 180 माइनस 45 होगा, यानी supplementary angle जो आएगा इसका वो 135 आएगा, ठीक। और इसका complementary angle means 90 minus 45, 90 माइनस 45 यानी complementary angle कितना आ जाएगा, 45, ठीक। अब आप देखिए कहा क्या गया था कि जो सप्लीमेंट है, supplementary angle, वो आप उसके कॉम्प्लीमेंट का कितना है, 3 टाइम्स। अब देख लीजिए supplementary जो है वो complementary का क्या 3 टाइम्स नहीं है, supplementary क्या complementary का 3 टाइम्स नहीं है, complementary का आप 3 टाइम्स करेंगे, 45 का 3 टाइम्स, तो आपको 135 मिल जाएगा, यानी आपका आंसर एकदम सही है। कहीं से भी किसी को कोई दिक्कत है यहाँ पर देख लीजिए, चेक कर लीजिए, बताइए, नोट करिए। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Next question means question number 9। Question number 9 क्या, question number 9, 9, if the complement of, सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान से समझिएगा। If the complement of an angle is equal to the is equal to the if the complement of an angle is equal to the supplement of supplement of the thrice of it, thrice of it, ठीक, find the measure of angle या find the angle लिख लीजिए डायरेक्ट, ठीक, find the angle। देखिए क्वेश्चन अच्छा है, ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चन अच्छा है आपका, ध्यान से समझिएगा। कह क्या रहा है देखिए, इसमें कह रहा है कि if the complement of an angle, यदि किसी एंगल का जो कॉम्प्लीमेंट है वो किसके इक्वल है, is equal to the supplement of the thrice of it, ठीक है, यानी किसी एंगल का जो कॉम्प्लीमेंट है वो उस एंगल के थ्राइस का सप्लीमेंट जो है उसके इक्वल है, ठीक है। जैसे आप समझिएगा, मान लीजिए कोई एंगल है, ठीक है, मान लीजिए कोई एंगल है आपका, मान लीजिए कोई एंगल है, ठीक, एंगल, वो एंगल है आपका एक्स डिग्री, ठीक, एक्स डिग्री, ठीक है। अब ये इसका कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, complementary angle इसकी क्या होगी, इसकी complementary angle आपकी होगी 90 माइनस एक्स, ठीक। अब कहा गया है complement of an angle is equal to the supplement of the thrice of it, यानी इसके थ्राइस का supplement of thrice of it, supplement of thrice of it, ठीक है, यानी थ्राइस का जो सप्लीमेंट है, यानी एक्स का सप्लीमेंट नहीं, तो आपका x का सप्लीमेंट नहीं, थ्री एक्स का जो सप्लीमेंट है, यानी अब आपका जो आपका थ्राइस हुआ, थ्राइस क्या हुआ, थ्राइस आपका, thrice of it means, it means ये x, thrice means three x, ठीक है। तो थ्राइस का जो सप्लीमेंट है, थ्राइस का सप्लीमेंट आपका जो है, थ्राइस का सप्लीमेंट, थ्राइस का सप्लीमेंट मीन्स थ्री एक्स का सप्लीमेंट, तो एक्स का सप्लीमेंट होता है वन एट्टी माइनस एक्स, तो थ्री एक्स का supplement one eighty minus three x, ठीक, one eighty minus three x, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत? एंगल था x, इसका complementary angle 90 माइनस एक्स। अब कहा गया कि ये जो complementary angle है वो इक्वल है थ्राइस के supplementary angle के। थ्राइस का supplementary एंगल मतलब ये, ठीक है। तो इसका complementary angle, इसका complementary angle means 90 minus x three x के supplementary एंगल के इक्वल है। थ्री एक्स का supplement means one eighty minus three x, और one eighty minus three x इसके इक्वल है नाइन्टी माइनस एक्स के। One eighty minus three x इसके इक्वल है one eighty minus three x किसके इक्वल है नाइन्टी माइनस एक्स की। बात समझ में आई? यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं किसी स्टूडेंट को? देखिए कहा गया है कॉम्प्लीमेंट ऑफ एन एंगल, तो 90 माइनस एक्स एंगल था एक्स, एंगल का complementary angle 90 माइनस एक्स, एक बार और समझा दे रहे हैं, 90 माइनस एक्स का complementary एंगल। अब complementary जो एंगल है वो किसके इक्वल है, supplement of thrice of it, it means angle, angle के जो थ्राइस है, एंगल का जो थ्राइस है उसका जो सप्लीमेंट है उसके इक्वल है complementary एंगल, ठीक है। तो complementary एंगल इसके इक्वल है, ठीक है। इस, ये complementary एंगल थ्री एक्स के supplementary एंगल के इक्वल है, तो हमने ये इक्वेशन आपको लिख दी, ठीक है। अब सॉल्व करना है, ठीक है, सॉल्व करेंगे। अब कितना आएगा, 90 इधर ले आइए तो, तो आपका one eighty, one eighty minus ninety, ठीक है, 90 इधर आ गया, थ्री एक्स उधर गया, कितना हो जाएगा थ्री एक्स माइनस एक्स, ठीक है, माइनस एक्स कितना हो जाएगा 90, three x minus x that is two x. अब x is equal to ninety by two यानी कितना 45 आंसर, 45 डिग्री आपका आंसर, यानी 45 वो एंगल है, यानी ये इसकी वैल्यू कितनी है 45 आई, ठीक। तो 90 माइनस एक्स ये भी आया आपका 45, thrice of it means 135, ठीक। और इसका मतलब कितना हो गया 135 घटाइए 180 में से, कितना आ गया 45। अब आप देख रहे होंगे कि जो सप्लीमेंट है सर इसका, इसका जो सप्लीमेंट है वो 45 और इसका जो कॉम्प्लीमेंट है वो भी 45, तो 45 और 45 इक्वल है, यानी आपका आंसर क्या है एकदम करेक्ट है, एकदम करेक्ट है आपका आंसर, कोई दिक्कत आपके आंसर में नहीं है, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर 9 करिए, नोट करिए, नोट करिए तुरंत। अब हम लोग करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक, next question, question number 10, Question number 10, if an angle, if an angle is 28 degree, is 28 degree less than, less than its complement, its complement, find its measure. ठीक, अब कहा गया कि if an angle is 28 degree less than its complement, अपने कॉम्प्लीमेंट का, अपने कॉम्प्लीमेंट से 28 डिग्री क्या है, कम है। जो एंगल है वो अपने complementary angle से 28 कम है। ठीक है, यानी हमने क्या किया, हमने मान लिया लेट, लेट एंगल, एंगल क्या है एक्स, तो इसका जो complementary angle होगा, complementary angle, ठीक, वो कितना होगा 90 माइनस एक्स, ठीक, 90 माइनस एक्स, ठीक है। और कहा गया है जो ये एंगल है वो अपने complementary angle यानी इससे 28 कम है, यानी कहा गया है कि x की जो वैल्यू है इज इक्वल टू वो 90 माइनस एक्स यानी complementary angle से 28 डिग्री कम है, तो आप एंगल यानी x बताइए, ठीक है, x बताइए। अब x इज इक्वल टू क्या हो गया, 90 माइनस 28, माइनस 28 और माइनस एक्स, ठीक है। तो आप x को इधर ले आइए तो क्या हो जाएगा, two x is equal to ninety minus twenty eight कितना हो जाएगा, sixty two, sixty two, sixty two degree. तो आपका जो x आया, x की वैल्यू 62 अपॉन 2 यानी 31 डिग्री, ये आपका आंसर हो गया। यानी जो एंगल है वो क्या है, 31 डिग्री, ठीक है। तो इसका जो complementary angle होगा वो कितना होगा, इसका complementary angle 31 डिग्री का complementary angle वो कितना होगा, वो आपका क्या, वो क्या, आपका क्या होगा, 59, 59, ठीक है। 31 डिग्री का complementary angle क्या होगा, 59। 31 डिग्री का जो complementary angle होगा, complementary angle वो कितना होगा, 59। कैसे आया, 90 माइनस 31, क्या 90 माइनस 31 किया तो आपका complementary angle आ गया, ठीक है। 59 कैसे आया, 90 माइनस 31 घटा लीजिए ना हो आप, 10 में से एक गया 9, 10 में से एक गया 9, 8 में से तीन गया कितना, पाँच, फिफ्टी नाइन, ठीक है, फिफ्टी नाइन। अब कहा गया है कि जो एंगल यानी जो थर्टी वन है वो अपने complementary angle से फिफ्टी नाइन से कितना कम है, फिफ्टी नाइन से ट्वेंटी एट कम है, यानी फिफ्टी नाइन माइनस ट्वेंटी एट करिए, क्या आपका थर्टी वन आ रहा है, वन और ये आपका थ्री, ठीक, वन और ये आपका थ्री, थर्टी वन आ गया, यानी फिफ्टी नाइन complementary angle था और complementary angle से अट्ठाईस कम किया, अट्ठाईस घटा दिया तो आंसर आया थर्टी वन, यानी आपके जो आंसर आया था वो एकदम करेक्ट है, ठीक है। ये थे complementary और supplementary angles के बेसिस पर क्वेश्चंस, ठीक है। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस थे, हमने सारे क्वेश्चंस में कवर किए हैं, इससे बाहर आपको नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। और अगर ये लेक्चर आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए और लाइक कर दीजिए, ठीक है, और शेयर आप करते रहिए, ठीक है। और कोई प्रॉब्लम, कोई डाउट अगर रह गया हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका दिया हुआ है क्या मेरा मोबाइल नंबर, व्हाट्सएप नंबर हमारा दिया, उस पर आप मैसेज कर कर हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। Thank you so much.